हल्दवानी में कॉंग्रस के स्वराज आश्रम में आयो जित्त खिचडी भोज में उस वक्त रायता फैल गया जब खिचडी भोज का शुभारम करने आ रहे कॉंग्रस के प्रदेश प्रभारी अनुग्रह नारायन सिंग और नेता प्रतिपक्ष इंद्रह देश को कई कॉंग माक के महीने में आयो जित्त खिचडी पार्टी में नई कारकारणी में प्रदेश सचिव बने दोनों ने ताउने विरोध जताते हुए स्टीफा देने के बाद पार्टी के प्रदेश नित्त पर निश्वान असा था अपना स्टीफा सौप्च के संजे किरोला का कहना था कि लंबे समय से पार्टी में काम करने के बावजूद उनको प्रदेश सचिव बनाया गया है बलकि जिसने पिछले चुनाओं में पार्टी का विरोध किया उन्हें महामंत्री पद से नवाजा जा रहा है महीं खिचड़ी कार करम में फैले राईते पर नेता प्रतिफश, इंदरा हिद्र देश ने कहा कि केंद्रे नित्तुने सब के सामने कहा है कि मास नेताओं को पार्टी में शामिल करें और उनको जिम्नदारी भी दी जाए केंदेंदेत्व के निर्देश के अनुसार ही काम किया जा रहा है लेकिन जब ये नाराज नीता सुने तभी तो इनको बताया जाए हमने पार्टी में अपना विरोध जताया पार्टी में कुछ सिस्टम में कुछ खामियां हैं उस खामी को उजागर करने के लिए हमने आज अनुगरा नारायन सिंग जी को भी इस्तिफ़े की कौपी दी क्योंकि इस्तिफ़े हम पहले ही प्रदे सद्यक जी को दे चुके थे और हमने हमारी और कोई नाराजगी नहीं है हम कॉंग्रेस के निस्टावान कारीकरता थे हैं और आगे भी रहेंगे लेकिन हम चाहते हैं कि सिस्टम पार्टी में सही हो और जो लोग पार्टी के खिलाब क काम कर चुके हैं उन्हें अगर प्रुस्क्रित किया जाएगा और कारीकरता का मनोबल गिराया जाएगा तो वह बर्दास नहीं किया जाएगा किस बात का विरोध है अगर किसी की मास वेस है उन्हें राहूल गान्दी ने साब्देनिक रूप से जिसमें हरीश रावत पी थे किशो रुपाद ध्याए थे कहा इन्हें पार्टी में शामिल करिये एक कागज के टुकड़े फार कर कहा इन्हें कुछ काम भी सौपी है तो राहूल गान्दी जी के कहने पर सौपा गया है अब वो जब सुने तब तो उन्हें पता दे जो उनके आकाओं को भी पता है सौहम हरीश रावत जी उस पैठक करते हैं बड़ी कार करने बहुत ज्यादा थी सैकड़ों की संख्या में अभी वाल इंडिया कांगरेस कमेटे ने उसको कुछ काम करने के निर्देश दिये हैं उसके अमसार गठित की गई है अब यह काम करेंगे जो लोग भी उसमें काम करना चाहेंगे उनका बहुत ही और यह सभी के समन्वे करके सारी चीजों को देख करके बनाई गई है कई चूप मानते हैं चूप हुए जो डराज है लुकार करता हमारे अब चूप किस हस्तर पर हुए इसकी जांच करने के बीश है क्योंकि प्रितम सिंग जी ने अपना अस्परश्चिकन दे दिया है और जो अनोंने कहा है वही सही है